चैनल सलाद में करो साथ है, उल्टिक के पसे उलान, फाल के क्लिक किया, एक VARNIE के आइन है लेकिन कोई एरर नहीं है, देखते हैं, वार्निंग क्या है, यहां पर देखें न, आप LINE कितनी है, total नाइन लान, warning 1, error 0, error नहीं है तो यह run होगा, लेकिन warning क्या है देखिए choice is declared but never used, आपने choice को declare तो किया है, लेकिन कहीं पर भी इस्तेमाल नहीं किया है, तो यह एक warning है warning से कोई फर्रक नहीं होता, आपका program properly run होगा, run कर आके देखते है run कर आया, तो यह run कर आया, तो blank screen आ रही है और blank screen आने का reason क्या है, कि हमने सिर्फ declare किया है, ना तो कोई printf statement है, output सिर्फ किस से आएगा printf statement से, printf statement हम थोड़ी बिएर में सीखने वाले हैं बिल्कुल ऐसे ही, जैसे हमने choice declare किया था वैसे हम एक ही line में कई variable भी declare कर सकते हैं जैसे हैं यहाँ पर ही करके देखते है choice की जगे पर c1 एक, c2 दूसरा और c3 तीसरा आप कितने भी कर सकते हैं, मैंने 3 की हैं आप 4 कर सकते हैं, 5 कर सकते हैं, 2 कर सकते हैं एक ही line में, बस आप आप comma से separate करना नहीं भूलिए comma लगाएंगे, तो compiler को समझ में आएगा कि आपने c1 नाम से एक variable होनाया है sorry, c1 नाम से एक variable होनाया है c2 नाम से दूसरा और c3 नाम से तीसरा इसका data type क्या है? character है अब आप इसको run कराइए run कराने पर error नहीं आएगी आप किसी भी जब data type को आप बनाते हैं आपने बनाया लेकिन अभी तक use नहीं किया है use करने का मतलब क्या है? आपने एक variable तो बनाया c1 लेकिन क्या आपने उसमें कोई value दी? c1 की हिससे में क्या value है? कुछ value नहीं है आप तो आप जो value देने का जो प्रोसीजर होता है उसको क्या बहुते है? initialize करना तो जब initialize किया जाता है किसी भी variable को तो किस तरह से करते हैं? बरावर लगा कर equal का sign लगा कर उसको initialize किया आता है कैसे किया? इस statement में किया है character type का एक variable बनाया जिसका नाम है C1 और उसको immediately एक value दे दी गई जो क्या है y value जब आप character को देंगे तो याद रखिए single quote लगाना जरूरी है अगर आप single quote नहीं लगाएंगे तो value assign नहीं होगी इसको हम आगे सीखेंगे विल्कुल ऐसे ही दूसरी line में एक ही line में इन्होंने दो variable declare किये हैं और उनको value assign किये हैं तो यानि कि declaration और initialization एक ही line में हुआ है अब बात करते हैं input output instructions की सबसे बात करते हैं output instruction की आप output कहां पर ले सकते हैं देखिए जब हम अपने computer की बात कर रहे हैं तो हमारे जो output मिलता है वो हमें screen पर मिलता है हमें output लेने के लिए जो function इस्तिमाल करना है वो है printf function आप जब printf function का इस्तिमाल करेंगे तो वो आपको output देगा यहां print का मतलब तो आपको समझ में आया है कि छापिए यानि print कीजिए f का मतलब होता है formatted यह सिर्फ एक याद करने का तरीका है आप printf function याद करकिए तो printf function लिखने का जो तरीका होता है वो यह होता है कि आप लिखेंगे printf देखें सब कुछ small letter में होना चाहिए printf पहला bracket लगाएंगे bracket के लाद आप double quote लगाएंगे double quote के बाद आप सबसे last में एक double quote फिर से लगाएंगे bracket को close करेंगे और semicolon लगाएंगे semicolon लगाना हर line में जरूरी होता है जहाँ पर जरूरी नहीं होगा वहाँ पर मैं आपको बता दूँगा अब आप जो कुछ भी print कराना चाहते हैं वो इन double quote के बीच में लगाएंगे तो आपको याद होगा जो हमने अपना cp1 नाम से program बनाया था उसको खोलते हैं file open cp1 को open किया दो है तो यहाँ पर देखिए हमने program बनाया था क्या लिखा था print f लिखा था यहाँ पर से हमने bracket start किया था लाशनल bracket close किया था और जो भी हम print करवाना चाहते हैं उसको double quote के अंदर यहाँ पर लिख दिया था और सबसे लाशनल सेमिकोन लगाया था तो जब हम इस program को run करा रहे थे तो output क्या आ रहा था I am learning तो इस तर ऐसे हमने print f function का इस्तिमाल किया था तो आपको समझ में आया हम लोगा ने print f function यहाँ पर क्यों लगाया था आपको get ch का menu भी समझ में आ चुका है अब देखते है print f को और कैसे इस्तिमाल किया सकता है print f की एक और form होती है print f लिखिए single bracket start कीजिए double quote लगाईए जैसा कि हम इसे लगाते है फिल देखिए format specifier अब देखिए format specifier मैंने अभी आप लोगों को c के लिए बताया था character के लिए बताया था module c या percent c percent sign आप लोगों को अपने keyword में यहाँ पर दिखाई देगा देखिए रहा percent c उसके बाद double quote लगाते है comma और variable